इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि healthy and tasty mango milk shake आप घर पर कैसे बना सकते हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको सजेस्ट करूंगी, अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। हमने लिए हैं दो कटे हुए आम, चीनी, ड्राई फ्रूट्स, दो गिलास ठंडा दूध। अब हम आम को जार में डाल देंगे। जार में डालने के बाद हमने दो पीसेस रोक लिए हैं डेकोरेशन के लिए। जार को ढकने के बाद हम उसे ग्राइंड करेंगे। जब आम अच्छे से ग्राइंड हो जाएगा उसके बाद ही हम आगे का प्रोसेस करेंगे। आम हमारा ग्राइंड हो चुका है। अब हम इसमें तीन चम्मच हमने शुगर डाली है। शुगर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ले सकते हैं, आप चार चम्मच भी डाल सकते हैं। हमने दो कप दूध इसमें डाल दिया है। दूध हमने ठंडा लिया था, आप आइस क्यूब भी इसमें डाल सकते हैं। इसके बाद हम दोबारा ग्राइंड करेंगे। हम mango milk shake को तब तक ग्राइंड करेंगे जब तक सारी चीज़ें आपस में अच्छे से मैश ना हो जाएं, क्योंकि अगर मैंगो अलग होगा और मिल्क अलग होगा तो अच्छे से शेक हमारा नहीं बन पाएगा। Mango milk shake बनकर तैयार है। अब हम इसे सर्व करने की तैयारी करते हैं। सर्व करने से पहले हम इसे किसी स्पून से या किसी भी चीज़ से अच्छे से मैश कर लेंगे ताकि सारे इंग्रेडिएंट्स आपस में मिक्स हो जाएं। उसके बाद हम इसे सर्व करेंगे। सर्व करने से पहले आप इसमें आइस क्यूब भी डाल सकते हैं। Mango milk shake बनकर तैयार है। अब हम इसे सर्व करेंगे। सर्व करने के बाद हम इसे डेकोरेट करेंगे। डेकोरेशन के लिए हमने लिए हैं ड्राई फ्रूट्स और जो मैंगो के स्लाइस हमने बचाए थे उनको छोटे-छोटे पीसेस में डिवाइड करके हम दोनों ग्लासेस में डाल देंगे। उसके बाद हम इसमें ड्राई फ्रूट्स डालेंगे। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। हमने किशमिश, काजू, बादाम डाले हैं और उसके ऊपर आप आइस क्यूब भी डाल सकते हैं। ऐसा ही लजीज Mango Milk Shake आप अपने घर पर भी बनाकर तैयार कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं एक नई डिश के साथ। Thanks for watching.